इन सब स्ट्रेसफुल सिचुएशन से क्या-क्या परेशानी हो सकती हैं, क्या आपने कभी सोचा है? आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे वह है बच्चों में होने वाला मानसिक दबाव या स्ट्रेस। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर रश्मि नौडियाल है और मैं दिल्ली बेस्ड बच्चों की स्पेशलिस्ट डॉक्टर हूँ। तो जैसा कि आप सब जानते हैं कि आजकल की दुनिया बहुत ही कॉम्पिटिटिव होती जा रही है। इस सब के चलते हुए बच्चों पे बहुत स्ट्रेस है। हर तरफ से हम टेक्नोलॉजी से घिरे हुए हैं। आजकल के माता-पिता अपने बच्चों के लिए हर तरीके का आराम, खिलौने, पेंसिल, स्टेशनरी सब कुछ खरीद के देना चाहते हैं और माता-पिता जो अपनी लाइफ में अचीव नहीं कर पाए वह चाहते हैं कि बच्चा ज़रूर अचीव करे और यही उन पर और उनके बच्चों पर होने वाले स्ट्रेस का मुख्य कारण है। वह अपने बच्चों पे बचपन से ही तरह तरीके की एक्टिविटीज़ जैसे कि mid brain activation, abacus, dance, music, judo karate आदि का प्रेशर या दबाव बनाते हैं कि आपको सब कुछ सीखना है। यहाँ तक कि गर्मियों की छुट्टियों में भी बच्चे फ्री नहीं रह पाते। बच्चों की छोटी से छोटी अचीवमेंट को पेरेंट्स व्हाट्सएप और फेसबुक पर शेयर करने में बहुत गर्व महसूस करते हैं। इसके अलावा बच्चों पे पढ़ाई का अलग से एक बड़ा बोझ होता है। हर पेरेंट चाहता है कि उसका बच्चा डॉक्टर या इंजीनियर बने या कम से कम उससे तो ज़्यादा सक्सेसफुल ही बने। और कोविड महामारी के चलते पिछले एक साल में बच्चों और पेरेंट्स पे यह स्ट्रेस अपनी चरम सीमा पे है। इन सब स्ट्रेसफुल सिचुएशन से क्या-क्या परेशानी हो सकती हैं, क्या आपने कभी सोचा है? आइए मैं आपको बताती हूँ। नंबर वन, बच्चा अपनी सही हुनर या कला को पहचान नहीं पाता। नंबर टू, बच्चों में हर समय परफॉर्मेंस एंजाइटी रहती है। नंबर थ्री, क्योंकि पेरेंट्स ने इतनी तरीके की हॉबी क्लासेस में इतने पैसे खर्च किए हैं तो बच्चों को लगता है अगर हमें कंपटीशन में प्राइज नहीं मिला तो हमारी लाइफ तो वर्थलेस है। बच्चे हाइपर एक्टिव रहते हैं और इसकी वजह से इनकी नींद पर भी बुरा प्रभाव पड़ता है। तो पेरेंट्स की इस एटीट्यूड से बच्चों में क्या-क्या समस्याएं देखी जा सकती हैं उसके बारे में मैं आपको अब बताती हूँ। सबसे पहले है नींद ठीक से ना आना। बच्चों की स्लीप साइकिल खराब हो चुकी है। सेकेंड मोस्ट इंपॉर्टेंट, क्योंकि बच्चे इरेगुलर टाइम पे खाते रहते हैं इसलिए बच्चों में मोटापा बहुत फ्रीक्वेंटली देखा जा रहा है और ऐसे बच्चों में चिड़चिड़ापन और झगड़ालूपन बहुत कॉमन है। इसके अलावा बच्चे सुस्त रह सकते हैं। इसके अलावा काम में मन न लगना, सुस्ती रहना और डिप्रेशन जैसी बीमारियां भी हो सकती हैं। आपने सुना ही होगा, हर साल बोर्ड की परीक्षाओं के टाइम इसी स्ट्रेस की वजह से कितने बच्चे ठीक से पढ़ाई नहीं कर पाते।
काफ़ी बच्चे डिप्रेशन में भी चले जाते हैं और कुछ तो इवन सुसाइड भी कर लेते हैं। तो ये सारी परेशानी जो मैं आपको बता रही हूँ, ये सब आसानी से बचाई जा सकती हैं या प्रिवेंटेबल हैं। कैसे? आइए डिस्कस करते हैं। तो इस स्ट्रेस से कैसे बचें, आइए हम पांच चीजें डिस्कस करते हैं इसके बारे में। नंबर वन, बच्चे को उसका इंटरेस्ट जानने दीजिए। उसको किस हॉबी में इंटरेस्ट है उसे चूज करने दीजिए। अपनी मर्जी से बच्चे को म्यूजिशियन बनाने की कोशिश नहीं करिए अगर बच्चे को डांस करना पसंद है। सेकंड, वेरी इंपॉर्टेंट, कभी भी दो बच्चों को कंपेयर मत करिए। आप जानते हैं हमारे हाथ की पांच उंगलियां भी बराबर नहीं होती हैं, तो ऐसे ही एक बच्चा दूसरे बच्चे जैसा बिल्कुल नहीं हो सकता है। तो please don't compare. Number three, बच्चा बड़ा होके क्या बनना चाहता है उसकी राय जरूर लीजिए। नंबर फोर, किसी भी गलती हो जाने पर बच्चे को मारिए पीटिए नहीं, उसको प्यार से समझाइए। और नंबर फिफ्थ पॉइंट जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको बच्चे को ये समझाना है कि मुझे यानी कि एज अ पेरेंट आपको अपने बच्चे की काबिलियत और मेहनत पर पूरा यकीन है। निश्चित तौर से अगर आप इन चीज़ों को फॉलो करते हैं तो आपकी अपने बच्चे से अंडरस्टैंडिंग ज़रूर सुधरेगी, आप दोनों का स्ट्रेस भी कम होगा और इससे आपके बच्चे की हेल्थ भी इंप्रूव होगी और आगे चल के वे जीवन में काफ़ी अच्छा कर पाएगा। तो इसी शुभकामना के साथ मेरा यह वीडियो यहीं समाप्त होता है। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स को भी मेरे चैनल के बारे में बताइए। आपका कोई भी सुझाव या कमेंट हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप लिख के दे सकते हैं। Bye bye.